Hello guys, welcome to Priti's kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ potato smiley. तो चलिए हम लोग बनाना शुरू करते हैं। potato smiley बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे दो बॉयल आलू लूँगी। अब मैं पोटैटो को अच्छे से मैश कर लूँगी। अब हमें इसमें दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर ऐड करना है और फोर टेबलस्पून सूजी ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पे। सॉल्ट एज़ पर टेस्ट डाल रही हूँ मैं यहाँ पे और रेड चिली पाउडर। इन सभी को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक सॉफ्ट सा डो तैयार करेंगे। डो तैयार हो गया है। स्माइली बनाते वक्त ये बोर्ड पे चिपके ना, इसलिए मैं यहाँ पे हल्का सा आटा डाल रही हूँ। अब इसे बेल कर हम फ्लैट कर लेंगे। इसे हमें थोड़ा मोटा रखना है। अब हम यहाँ पे स्माइली का शेप देंगे, तो इसके लिए हम यहाँ पे कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक बॉटल का ढक्कन यूज़ कर रही हूँ। आप भी चाहें तो इस तरह का ढक्कन यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर कोई छोटी कटोरी हुई तो उससे भी आप यूज़ कर सकते हैं। आइस का शेप देने के लिए आप यहाँ पे स्ट्रॉ का यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से हम सारे स्माइली को शेप दे देंगे। अभी फ्राई करने के लिए बिल्कुल तैयार है। अगर आप इसे स्टोर करना चाहते हैं तो वन मंथ तक स्टोर कर सकते हैं। प्लास्टिक रैप में रैप करके फ्रीजर में डालनी होगी आपको इसे। ऑयल को मैंने मीडियम फ्लेम में गर्म कर रखा है और इसमें स्माइली में एक एक करके डालूँगी। हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। अभी हमारी potato smiley बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे बाहर। ये बहुत ही आसान रेसिपी है, आप लोग भी अपने घर पर ट्राई करें। अगर पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करें। Thank you for watching.